हेलो दोस्तों, आप लोग का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो जैसे देख सकते हैं न्यू न्यू बुक जो आया है पंचानवे सौ पचासी यूथ पब्लिकेशन का, इसका हम क्वेश्चन सॉल्व करा रहे हैं, सौ क्वेश्चन प्रैक्टिस करवा रहे हैं डेली। आप जैसे कि आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं इसका वीडियो। पहला आप इसका भौतिक देख सकते हैं, अभी हम केमिस्ट्री करा रहे हैं। ये पार्ट कितना होगा, ये पार्ट फाइव होगा, ये पार्ट फाइव होगा इसका। तो जाकर प्लेलिस्ट में आपको देख सकते हैं। जीके का भी ग्यारह सौ छः सौ चालीस का भी करा रहे हैं, उसका भी आप देख सकते हैं जाकर प्लेलिस्ट बना हुआ है। जीके और साइंस का दोनों का आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो जैसे कि देखिए क्वेश्चन में किस प्रकार से क्वेश्चन रहेगा। जैसे देखिए क्वेश्चन को देखिए किस प्रकार से है। ये परमाणु नाभिक और परमाणु क्रम एवं द्रव्यमान पर आधारित प्रश्न होगा। इससे पहले अगर part one, part two, part three अगर नहीं, पार्ट चार तक नहीं देखे हैं जाकर देख सकते हैं। ये पार्ट फाइव होगा। तो जैसे कि देखिए एक नंबर क्वेश्चन, एक नंबर में कहा गया नाइट्रोजन के परमाणु में उपस्थित न्यूट्रॉन की संख्या बताइए क्या होगा। नाइट्रोजन में जो उपस्थित न्यूट्रॉन की संख्या क्या हो, कितना होगा ये बताइए। एक का आंसर ऑप्शन ए का सी हो जाएगा सात, कितना आंसर हो जाएगा सात इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन, जैसे कि आप देख सकते हैं, तो जैसे कि देख सकते हैं नाइट्रोजन में कहा गया, तो देखिए नाइट्रोजन कितना था, नाइट्रोजन कितना, उसके परमाणु संख्या कितना सात था, परमाणु द्रव्यमान चौदह है, कितना है परमाणु संख्या सात है नाइट्रोजन का, आधर्म परमाणु द्रव्यमान कितना है चौदह है। तो वही कहा गया परमाणु संख्या बराबर प्रोटॉन बराबर न्यूट्रॉन, परमाणु बराबर परमाणु संख्या बराबर प्रोटॉन बराबर इलेक्ट्रॉन। तो जेड परमाणु संख्या को जेड से निरूपित करते हैं, प्रोटॉन को पी से, इलेक्ट्रॉन को ई से, तो तीनों बराबर है, तीनों का मान सात। तो ये कितना है एटॉमिक नंबर हुआ कितना चौदह है, परमाणु द्रव्यमान कितना चौदह। और उसके बाद देखिए परमाणु द्रव्यमान कितना है चौदह, उसके बाद देखिए उसके बाद चौदह है, उसके बाद प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, तो एटॉमिक नंबर कितना है चौदह है। उसके बाद प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, प्रोटॉन कितना है सात, न्यूट्रॉन कितना, न्यूट्रॉन हमको निकालना है तो चौदह में सात घटाइए आपको निकल कर न्यूट्रॉन चल आएगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन दो नंबर क्वेश्चन देखिए, देखिए दो में कहा गया एक तत्व के नाभिक में पंद्रह प्रोटॉन और बाईस न्यूट्रॉन, इसकी द्रव्यमान संख्या क्या है बताइए। तो अब देखिए करना क्या, प्रोटॉन कितना है पंद्रह गो, आ, न्यूट्रॉन कितना बाईस गो, तो इसको द्रव्यमान संख्या कहा गया, तो क्या करना है वो देखिए।
इसका देखिए आंसर पहले बता दीजिए क्या हो जाएगा। इसका ऑप्शन दिया गया डी हो जाएगा, क्योंकि आगे क्वेश्चन इसको छुपा हुआ छुपाए नहीं, क्योंकि बहुत बड़ा हो जाता है। जैसे देखिए कितना सैंतीस हो गया, तो कैसे हुआ, तो जैसे देखिए द्रव्यमान संख्या जब भी हमको निकालना है, द्रव्यमान संख्या जब भी एटॉमिक निकालना है, ए बराबर तो क्या हो जाएगा, proton plus neutron, proton plus neutron, तो प्रोटॉन पंद्रह और न्यूट्रॉन बाईस, टोटल जोड़िएगा कितना, द्रव्यमान संख्या हमको सैंतीस निकल कर चलाएगा, ऑप्शन डी। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन, जैसे देख सकते हैं तत्वों की परमाणु संख्या, परमाणु संख्या कितना है, परमाणु ए से निरूपित करते हैं, प्रोटॉन की संख्या बराबर इलेक्ट्रॉन की संख्या, तो प्रोटॉन जितना संख्या उतना होगा इलेक्ट्रॉन होगा, और परमाणु संख्या जितना होगा उतना प्रोटॉन होगा, जितना प्रोटॉन होगा उतना इलेक्ट्रॉन होगा। तो हमको क्या पूछा गया वो देखिए, हमको पूछा गया तत्वों की द्रव्यमान, द्रव्यमान जब पूछा गया तो जैसे देखिए तत्वों की परमाणु द्रव्यमान संख्या, तो नाभिक में प्रोटॉन की संख्या प्लस ना, नाभिक में न्यूट्रॉन की संख्या। जब भी परमाणु संख्या का द्रव्यमान निकालते हैं तो एटॉमिक जब निकालते हैं क्या होता है, न्यू प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन। उसके बाद देखा एक क्वेश्चन, तीन नंबर क्वेश्चन देखिए, तीन में कहा गया एक तत्व के समस्थानिक आइसोटोप की द्रव्यमान संख्या दो सौ अंठानवे है, यदि इन इसके नाभिक में एक सौ अट्ठासी न्यूट्रॉन हैं तो इसकी परमाणु संख्या क्या, परमाणु संख्या इसमें पूछा गया। तो देखिए क्वेश्चन में किस प्रकार से इसका आंसर बताइए, तीन का आंसर क्या हो जाएगा, तीन का बताइए आंसर क्या हो जाएगा। तो जैसे कि देख सकते हैं तीन का बताइए क्या हो जाएगा, तीन का डी हो जाएगा, एक सौ दस दशमलव जीरो, एक सौ दस दशमलव जीरो। तो कैसे होगा वो देखिए, जैसे देख सकते हैं नाभिक में न्यूट्रॉन की संख्या कितना है, एक सौ अट्ठासी, नाभिक में न्यूट्रॉन की संख्या कितना है, एक सौ अट्ठासी है न्यूट्रॉन। और उसके बाद देखिए प्रोटॉन की संख्या कितना है, एक सौ दस है, प्रोटॉन की संख्या एक सौ दस निकल के चला आएगा, कैसे आएगा वो देखिए। सम, देखिए समस्थान द्रव्यमान संख्या कितना दो सौ अंठानवे, दो सौ अंठानवे है, तो न्यूट्रॉन कितना है, न्यूट्रॉन है एक सौ अट्ठासी, न्यूट्रॉन कितना है एक सौ अट्ठासी। जब हम प्रोटॉन निकालेंगे तो द्रव्यमान क्या हो, द्रव्यमान संख्या में से न्यूट्रॉन संख्या घट जाएगा, क्योंकि एटॉमिक बराबर क्या होता है, P plus proton plus neutron. तो एटॉमिक नंबर हमको पता दो सौ अंठानवे है, क्योंकि द्रव्यमान आइसोटोप समस्थान द्रव्यमान संख्या हमको पता दो सौ अंठानवे, तो एटॉमिक कितना हमको पता है दो सौ अंठानवे पता है, दो सौ जब अंठानवे पता है हमको क्या निकालना निकालना है परमाणु संख्या, क्या निकालना है परमाणु संख्या, तो वो घटा देंगे हम, क्योंकि परमाणु संख्या हमको निकल कर चला है, क्योंकि दो सौ अंठानवे से एक सौ अट्ठासी घटाएंगे हमको न्यूट्रॉन संख्या निकल कर चलेगा। तो न्यूट्रॉन बराबर क्या होता है परमाणु संख्या या न्यूट्रॉन की संख्या या प्रोटॉन की संख्या, दोनों बराबर हो जाएगा। उसके बाद देखिए एक क्वेश्चन, चार नंबर क्वेश्चन देखिए, चार में कहा गया एक तत्व के आइसोटोप की द्रव्यमान संख्या दो सौ अंठानवे है, यदि इसके नाभिक में एक सौ छियानवे न्यूट्रॉन हो तो इनकी परमाणु संख्या क्या, परमाणु संख्या पूछा गया, तो परमाणु संख्या जब क्या करना है, क्या करना है बताइए, चार का आंसर क्या हो जाएगा, चार का, चार का क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, एक सौ दो, क्या हो जाएगा, एक सौ दो दशमलव जीरो। तो कैसे होगा वो देखिए, परमाणु संख्या हमको निकालना है, तो जैसे कि देख सकते हैं, देखिए द्रव्यमान संख्या ए से निरूपित करते हैं एटॉमिक, तो क्या आता proton plus neutron, proton plus neutron, proton की संख्या बराबर परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक, प्रोटॉन की संख्या बराबर परमाणु संख्या जेड, तो प्रोटॉन हुआ पी, पी बराबर जेड, पी बराबर जेड, तो ए बराबर क्या होगा Z plus N, Z plus N. A का मान हमको पता है कितना, ए का मान दो सौ अंठानवे है, ए का मान कितना दो सौ अंठानवे, क्योंकि द्रव्यमान संख्या दिया गया है। उसके बाद, उसके बाद देखिए न्यूट्रॉन हमको दिया गया कितना एक सौ छियानवे, तो क्या हमको निकालना है, एटॉमिक हम पता कर लिया। उसके बाद देखिए क्या करना है, जेड प्लस न्यूट्रॉन, जेड हम निकाल लिए, जेड जब निकालेंगे एक सौ दो आ जाएगा, जेड परमाणु संख्या हमको निकल कर चला, परमाणु संख्या निकल कर चला, क्योंकि प्रोटॉन की संख्या बराबर होता है परमाणु संख्या, प्रोटॉन की संख्या बराबर परमाणु संख्या, तो प्रोटॉन जितना होगा उतना परमाणु होगा, तो परमाणु हम परमाणु मगर लेकिन क्या प्रोटॉन की संख्या पी से निरूपित करते हैं और परमाणु क्रमांक को करते हैं जेड से, तो परमाणु क्रमांक हम निकाल परमाणु संख्या निकाल लिए। उसके बाद देखिए आए क्वेश्चन पांच नंबर क्वेश्चन देखिए, परमाणु क्रमांक को किस अक्षर द्वारा निरूपित किया जाता है बताइए। परमाणु क्रमांक, परमाणु संख्या जो होता है उसको किस द्वारा अक्षर द्वारा निरूपित किया जाता है, पांच का बताइए आंसर क्या होगा, सी हो जाएगा, जेड द्वारा, किसके द्वारा, जेड द्वारा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन छह नंबर क्वेश्चन देखिए, छह में कहा गया किसी तत्व की परमाणु संख्या निश्चित किया जाता है, बताइए छह का आंसर क्या हो जाएगा, छह का क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, एक अणु में प्रोटॉन की संख्या, एक अणु में प्रोटॉन की संख्या, ऑप्शन डी इसका हो जाएगा। किसी तत्व की परमाणु संख्या का निश्चित किया जाता है, तो बताइए क्या है, एक अणु में प्रोटॉन की संख्या, ऑप्शन डी। उसके बाद देखिए सात नंबर क्वेश्चन, सात में कहा गया एक परमाणु में न्यूट्रॉनों की संख्या किसके बराबर होती है, बताइए सात का, सात का आंसर एक परमाणु में न्यूट्रॉन की संख्या किसके बराबर होती है, सात का आंसर क्या हो जाएगा, सात का बी हो जाएगा, सात का बी, द्रव्यमान संख्या और परमाणु संख्या के, एक परमाणु न्यूट्रॉन की संख्या किसके बराबर होगा, द्रव्यमान संख्या और परमाणु संख्या के बराबर होगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन आठ नंबर क्वेश्चन देखिए, आठ में कहा गया किसी परमाणु के नाभिक में मौजूद प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की कुल संख्या को किस रूप में जाना जाता है? किसी नाभिक मौजूद प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या किस रूप में जाना जाता है ये बताइए। आठ का आंसर, आठ का भी द्रव्यमान संख्या, एटॉमिक नंबर। उसके बाद देखिए क्वेश्चन आगे, नौ नंबर क्वेश्चन देखिए, नौ में कहा गया किसी तत्व का परमाणु क्रमांक नाभिक में मौजूद डैश संख्या के बराबर होता है। किसी तत्व का परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक परमाणु संख्या नाभिक मौजूद डैश के बराबर, किसके बराबर होते हैं बताइए। नौ का, नौ का डी प्रोटॉन के, किसके बराबर होते हैं? प्रोटॉन के। दस नंबर क्वेश्चन देखिए, दस में कहा गया डैश की संख्या परमाणु द्रव्यमान की संख्या और क्रमांक का अंतर किसके बराबर होता है? तो देखिए परमाणु द्रव्यमान, परमाणु द्रव्यमान मतलब क्या होता है ए, और परमाणु, परमाणु उसका क्रमांक, इसका मतलब क्या होता है ये बताए। परमाणु क्रमांक मतलब क्या है, इसका अंतर दोनों बराबर किसके बराबर होता है बताइए। दस का आंसर, दस का क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, न्यूट्रॉन। क्या हो जाएगा? न्यूट्रॉन। तो क्या हो जाएगा? न्यूट्रॉन के बराबर होगा। तो जब भी परमाणु द्रव्यमान और परमाणु क्रमांक किसके बराबर होगा? न्यूट्रॉन के बराबर होगा। किसके बराबर? न्यूट्रॉन के बराबर। उसके बाद क्योंकि क्रमांक का परमाणु कर द्रव्यमान संख्या और परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक परमाणु संख्या तो किसके बराबर होगा? न्यूट्रॉन के। उसके बाद देखिए क्वेश्चन ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिए, देखिए ग्यारह में कहा गया किसी तत्व की परमाणु संख्या कैसे निर्धारित की जाती है बताइए। ग्यारह के आंसर, ग्यारह का क्या हो जाएगा? ग्यारह, ग्यारह का डी हो जाएगा। एक परमाणु में स्थित प्रोटॉन की संख्या से किसी तत्व की परमाणु संख्या कैसे निर्धारित की जाती है? एक परमाणु स्थित प्रोटॉन की संख्या से। उसके बाद देखिए बारह नंबर क्वेश्चन, बारह में देखिए कहा गया एक तत्व का परमाणु भार डब्लू और परमाणु संख्या एन है, इस परमाणु केंद्र में प्रोटॉन की संख्या कितनी होगी? प्रोटॉन की संख्या कितनी होगी बताइए। बारह का आंसर, बारह का क्या हो जाएगा ये बताइए। बारह का ए हो जाएगा, न्यूट्रॉन, ऑप्शन ए इसका आंसर। जैसे देखिए परमाणु भार, परमाणु भार डब्लू है और परमाणु संख्या कितना एन है, परमाणु संख्या एन है, तो परमाणु के अंदर प्रोटॉन की संख्या क्या होगा? परमाणु संख्या बराबर होता है प्रोटॉन की संख्या, परमाणु संख्या बराबर प्रोटॉन होता है, तो क्या होगा? प्रोटॉन हो जाएगा इसका आंसर। तो कहा प्रोटॉन की संख्या कितनी होगी, तो क्या होगा? प्रोटॉन संख्या कितना एन ही होगा, क्योंकि बराबर दोनों होता है। उसके बाद देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन, तेरह में कहा गया एक तत्व की परमाणु संख्या किसके बराबर होती है, बताइए। तेरह का, तेरह का डी हो जाएगा, प्रोटॉन संख्या। एक परमाणु संख्या किसके बराबर होती है, प्रोटॉन संख्या के। उसके बाद देखिए चौदह नंबर क्वेश्चन, चौदह में कहा गया न्यूक्लियस में डैश परमाणु क्रमांक एटॉमिक नंबर को दर्शाता है, बताइए। चौदह का, चौदह का ए हो जाएगा प्रोटॉन। न्यूक्लियस में डैश परमाणु क्रमांक एटॉमिक नंबर को दर्शाता है, प्रोटॉन जो है परमाणु क्रमांक एटॉमिक नंबर को दर्शाता है। ऑप्शन ए इसका आंसर हो जाएगा चौदह का। उसके बाद देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन, पंद्रह में कहा गया हाइड्रोजन अणु का नाभिक किससे बना होता है, बताइए। पंद्रह का आंसर, पंद्रह का ए हो जाएगा केवल एक प्रोटॉन। हाइड्रोजन अणु में नाभिक किससे बना होता है, केवल एक प्रोटॉन से। ऑप्शन ए इसका आंसर। उसके बाद देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन, सोलह नंबर क्वेश्चन देखिए, प्रोटेशियम, पोटेशियम की परमाणु संख्या उन्नीस है और इसकी द्रव्यमान संख्या उनचालीस है, तो इसके परमाणु न्यूट्रॉन की संख्या क्या होगी, बताइए। सोलह का आंसर, सोलह का आंसर क्या हो जाएगा, सोलह का, सोलह का ए हो जाएगा बीस, क्योंकि उनचालीस में से उन्नीस घटाइए, उनचालीस जो है इसमें क्या कहा गया वो देखिए, पोटेशियम की परमाणु संख्या उन्नीस है तो इसकी द्रव्यमान संख्या कितना है, उन, उन, इतना उनचालीस है, तो इसका न्यूट्रॉन की संख्या कहा गया तो उन, घटा दीजिए इसको, आंसर बीस आपको निकल कर चला, क्योंकि, क्योंकि एटॉमिक नंबर बराबर क्या होता है, proton plus neutron, plus proton plus neutron. तो परमाणु संख्या हमको क्या कितना दिया गया, परमाणु संख्या उन्नीस दिया गया, इनकी द्रव्यमान संख्या कितना, एटॉमिक उनचालीस दिया गया बराबर, और उसका प्रोटॉन पी दिया गया, पी दिया उन्नीस और प्लस न्यूट्रॉन, तो उन्नीस जाएगा उधर तो कितना एन बराबर हमको निकल कर चलाएगा बीस, तो ऑप्शन ए इसका आंसर हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, जैसे कि देख सकते हैं परमाणु क्रमांक उन्नीस दिया, द्रव्यमान संख्या उनचालीस, तो इलेक्ट्रॉन संख्या हमको निकालना, निकालना क्या न्यूट्रॉन निकालना है, तो क्या न्यूट्रॉन जब निकालेंगे एन तो क्या होगा, उनचालीस में से उन्नीस घटेगा, बीस आपको निकल कर चलाएगा। उसके बाद देखिए जैसे देख द्रव्यमान संख्या बराबर प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, द्रव्यमान संख्या एटॉमिक प्लस प्रोटॉन पी या प्लस न्यूट्रॉन, और न्यूट्रॉन जब निकालेंगे द्रव्यमान माइनस प्रोटॉन आ जाएगा, और वही आप प्रोटॉन निकाल लेगा द्रव्यमान माइनस न्यूट्रॉन हो जाएगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन सत्रह नंबर क्वेश्चन, सत्रह में कहा गया कार्बन परमाणु के बारे में सी, सी पर बारह और सी सिक्स से क्या निष्कर्ष निकाला जा सकता है, बताइए। देखिए इसमें क्या है, इसमें वो क्या निष्कर्ष निकालेंगे, इसमें देखिए ऑप्शन में बताइए सत्रह का आंसर क्या हो जाएगा, सत्रह का, सत्रह का डी हो जाएगा। इसमें छः न्यूट्रॉन है और छः प्रोटॉन है, तो कैसे वो देखिए। देखिए प्रोटॉन की संख्या कितना मेरे पास है, छः है, और न्यूट्रॉन कितना, क्योंकि छः हमको पता है प्रोटॉन छः है, नीचे वाला जब भी रहेगा तो क्या है, प्रोटॉन है, प्रोटॉन कितना छः है, और ऊपर वाला क्या द्रव्यमान संख्या होता है, द्रव्यमान संख्या बारह है। तो जब आप न्यूट्रॉन निकालेंगे तो क्या होता है, एटॉमिक नंबर में से प्रोटॉन संख्या घटाएंगे तो न्यूट्रॉन हमको निकल कर चल आएगा। तो कितना प्रोटॉन क्या एटॉमिक्स में प्रोटॉन घटाएंगे तो कितना न्यूट्रॉन हमको चलाया, कितना छः, तो छः न्यूट्रॉन और छः प्रोटॉन, इसका ऑप्शन डी इसका सही है। उसके बाद देखिए अठारह नंबर क्वेश्चन, जैसे आप देख सकते हैं ए बराबर क्या होता है, proton plus proton plus neutron. तो प्रोटॉन, प्रोटॉन की जगह जेड भी होगा, प्रोटॉन के बगल जेड, क्योंकि क्योंकि अब देखिए परमाणु संख्या होता है, जेड बराबर क्या होता है, परमाणु संख्या, तो प्रोटॉन संख्या बराबर परमाणु संख्या, प्रोटॉन संख्या बराबर परमाणु संख्या। जब भी अगर प्रोटॉन अगर दिया रहेगा तो प्रोटॉन पी लगाइए, अगर परमाणु संख्या दिया रहेगा तो जेड लगाइए, क्या लगाइए, जेड। तो क्योंकि प्रोटॉन संख्या बराबर होता है परमाणु संख्या, क्या होता है, परमाणु संख्या। तो जैसे कि आ, आ, इसके बराबर इलेक्ट्रॉन, परमाणु संख्या बराबर प्रोटॉन संख्या बराबर इलेक्ट्रॉन संख्या, तीनों बराबर, तीनों में से किसी भी अक्षर रहेगा आप लगा सकते हैं। उसके बाद देखिए अठारह नंबर क्वेश्चन, अठारह में देखिए कहा गया निम्नलिखित में से किसी एक तत्व के भार की तुलना में एक मूल विशेषता माना जाता है। बताइए अठारह का आंसर क्या हो जाएगा, अठारह का डी हो जाएगा, परमाणु क्रमांक, क्या हो जाएगा, परमाणु क्रमांक, इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन, उन्नीस में कहा गया एफ उन्नीस पावर कितना है, द्रव्यमान कितना है उन्नीस, और प्रोटॉन कितना नौ है। प्रो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन की संख्या लिखें, कहता है न्यूट्रॉन की संख्या निकालने के लिए प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन भी निकालने के लिए। अब देखिए अगर प्रोटॉन, प्रोटॉन तो हमारे पास कितना है, बट पहले आंसर बताइए क्या हो उन्नीस का, उन्नीस का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। अब देखिए इसमें करना क्या, प्रोटॉन तो हमको पता है नीचे वाला प्रोटॉन होता है नौ, प्रोटॉन संख्या नौ, उसके बाद इलेक्ट्रॉन कितना है, इलेक्ट्रॉन हम कैसे निकालेंगे, इलेक्ट्रॉन निकालेंगे कैसे वो देखिए। उसके बाद देखिए दस क्या न्यूट्रॉन, दस न्यूट्रॉन, तो न्यूट्रॉन कैसे दस निकलेगा, उन्नीस में से दस जाएगा तो जब भी क्या होता है एटॉमिक नंबर बराबर क्या होता है, परमाणु द्रव्यमान बराबर proton plus neutron, proton plus neutron. जब निकालेंगे हमको कि प्रोटॉन हमको पता है तो क्या न्यूट्रॉन निकालेंगे, उन्नीस में से नौ घटेगा कितना, दस हो जाएगा, न्यूट्रॉन हमको दस निकल गया। अब इलेक्ट्रॉन कैसे, तो प्रोटॉन बराबर इलेक्ट्रॉन बराबर परमाणु संख्या, जब भी होगा प्रोटॉन बराबर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन बराबर इलेक्ट्रॉन, अब या अब प्रोटॉन बराबर परमाणु संख्या, परमाणु संख्या बराबर प्रोटॉन और प्रोटॉन बराबर इलेक्ट्रॉन, तीनों बराबर होता है, तीनों बराबर होता है। क्या होता है, जेड बराबर पी बराबर ई बराबर, तीनों बराबर होता है। जितना प्रोटॉन होगा उतना ही इलेक्ट्रॉन होगा, और जितना परमा जितना प्रोटॉन होगा उतना परमाणु संख्या भी होगा, दोनों तीनों बराबर होता है। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन बीस नंबर क्वेश्चन देखिए, बीस में कहा गया किसी तत्व के परमाणु में उपस्थित इलेक्ट्रॉन की संख्या इसके डैश की बराबर होती है। बताइए कि इसके बराबर होती है। बीस का आंसर बीस का ए हो जाएगा, परमाणु क्रमांक के, किसके, परमाणु संख्या के। उसके बाद देखिए आगे इक्कीस नंबर इक्कीस नंबर क्वेश्चन देखिए, इक्कीस में कहा गया निम्नलिखित तत्वों में से किसका परमाणु द्रव्यमान सबसे कम होता है। बताइए किसका सबसे कम किसका होता है, बताइए इक्कीस का आंसर क्या हो जाएगा। इक्कीस का, इक्कीस का बी हो जाएगा, हाइड्रोजन का जो होता है परमाणु द्रव्यमान सबसे कम होता है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन बाईस नंबर क्वेश्चन देखिए, बाईस में कहा गया एक परमाणु की परमाणु संख्या क्या होती है जिसमें दस प्रोटॉन और ग्यारह न्यूट्रॉन है। तो क्या परमाणु संख्या हमको पूछा गया, क्या पूछा गया, परमाणु संख्या। तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा। परमाणु संख्या मतलब क्या होता है, जेड, जेड हमको पूछा गया, बताइए क्या होगा बाईस का आंसर। बाईस का क्या होगा, ऑप्शन बी इसका हो जाएगा बाईस, बाईस का बी हो जाएगा तो दस हो जाएगा। तो कैसे होगा वो देखिए, परमाणु संख्या क्या हुआ जेड, जितना होगा प्रोटॉन संख्या उतना होगा परमाणु संख्या, जेड का संख्या। तो हमको जेड का पूछा गया, जेड हम निकाल लिए दस हो गया, क्योंकि परमाणु संख्या बराबर प्रोटॉन संख्या बराबर इलेक्ट्रॉन संख्या, ये तीनों बराबर होता है। हमको पता है प्रोटॉन दस है तो इलेक्ट्रॉन भी दस होगा, परमाणु संख्या हमको जेड, तो जेड भी दस होगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन तेईस नंबर क्वेश्चन, तेईस में कहा गया एक तत्व के नाभिक में दस प्रोटॉन और सत्रह न्यूट्रॉन उपस्थित है, द्रव्यमान संख्या क्या है। तो द्रव्यमान में एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर हमको निकालना है तो क्या होगा, एटॉमिक ए से उसकी द्रव्यमान संख्या, परमाणु द्रव्यमान जब निकालते हैं उसको ए से निरूपित करते हैं, ए बराबर क्या होता है प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, तो दोनों जुड़ जाएगा दस और सत्रह कितना हो जाएगा सत्ताईस, इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा, तेईस का बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन चौबीस नंबर क्वेश्चन देखिए, जैसे देख सकते हैं किसी परमाणु नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन पी से तथा न्यूट्रॉन एन से, तो योग द्रव्यमान ए से, द्रव्यमान संख्या ए से निरूपित करते हैं एटॉमिक नंबर। चौबीस नंबर क्वेश्चन देखिए, चौबीस में कहा गया यदि एक तत्व के एक परमाणु के नाभिक में ग्यारह प्रोटॉन और बारह न्यूट्रॉन होते हैं तो तत्व की द्रव्यमान संख्या क्या है। तो द्रव्यमान जब तो बारह ग्यारह जोड़ दीजिए, आपको आंसर निकल कर चला कितना बाईस तेईस इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका आंसर चौबीस का, चौबीस का डी। उसके बाद देखिए पच्चीस नंबर क्वेश्चन, पच्चीस में देखिए कहा गया एक तत्व के समस्थानिक की द्रव्यमान संख्या दो सौ अंठानवे है, यदि इसके नाभिक में एक सौ नवासी न्यूट्रॉन है तो इसकी परमाणु संख्या क्या है? परमाणु संख्या बराबर या परमाणु संख्या निकालिए, परमाणु संख्या जब निकाल लीजिएगा ये किसके बराबर होगा? परमाणु संख्या बराबर प्रोटॉन संख्या प्लस बराबर या न्यूट्रॉन संख्या, तीनों नहीं, परमाणु संख्या बराबर प्रोटॉन संख्या बराबर इलेक्ट्रॉन, ये तीनों बराबर होता है। पी ये परमाणु संख्या क्या जेड से बराबर प्रोटॉन, प्रोटॉन क्या होता है पी से बराबर ई से इलेक्ट्रॉन, तो तीनों बराबर होता है। तो हमें परमाणु संख्या पूछा गया, परमाणु संख्या कैसे निकालेंगे वो देखिए। द्रव्यमान संख्या दो सौ अंठानवे, आप द्रव्यमान संख्या एटॉमिक बराबर क्या होता है P plus neutron, P plus N. तो प्रोटॉन हमको पता, प्रोटॉन हमको पता नहीं है, प्रोटॉन पता कितना नहीं है, न्यूट्रॉन हमको पता, तो दो सौ अंठानवे में से एक सौ नवासी घटाएंगे हमको प्रोटॉन निकल कर चलेगा। तो प्रोटॉन बराबर क्या होता है परमाणु संख्या, तो परमाणु जितना प्रोटॉन होता है उतना परमाणु संख्या हमको निकल कर चलाएगा। तो बताइए पच्चीस का आंसर क्या हो जाएगा? पच्चीस का हो गया, पच्चीस का ए हो गया, हो गया कितना एक सौ नौ दशमलव जीरो, एक सौ नौ, एक सौ नौ दशमलव जीरो इसका ऐसा, क्योंकि हम घटाएंगे हमको प्रोटॉन निकल जाएगा, प्रोटॉन जब निकल जाएगा प्रोटॉन किससे बराबर होता है परमाणु संख्या के, तो इस आंसर हमको निकल कर ऑप्शन ए आ गया। उसके बाद देखिए क्वेश्चन आ गया छब्बीस नंबर, देखिए क्वेश्चन छब्बीस में कहा गया किसी तत्व की परमाणु संख्या उस तत्व के प्रत्येक परमाणु के नाभिक में मौजूद डैश की संख्या के बराबर होती है। बताइए छब्बीस का, छब्बीस का ए हो जाएगा प्रोटॉन। क्या होगा? प्रोटॉनों की संख्या जो होती है परमाणु संख्या उस तत्व परमाणु के नाभिक में मौजूद डैश की संख्या के बराबर होता है। किसके बराबर होता है? प्रोटॉन की संख्या के बराबर होता है। कौन? परमाणु संख्या जेड जो होता है उसके बराबर होता है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन देखिए, सत्ताईस में कहा गया एक हाइड्रोजन एटम में कितने न्यूट्रॉन होते हैं? बताइए सत्ताईस का, सत्ताईस का आंसर क्या हो जाएगा? सत्ताईस का डी हो जाएगा, कुछ नहीं होते। एक हाइड्रोजन एटम में कितने न्यूट्रॉन होते हैं? कोई भी न्यूट्रॉन हाइड्रोजन में न्यूट्रॉन नहीं होते हैं, हाइड्रोजन में न्यूट्रॉन नहीं होते हैं। उसके बाद देखिए आएगा अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, समस्थानिक पर आधारित प्रश्न। अट्ठाईस में देखिए क्या कहा गया, हाइड्रोजन के समस्थानिक ड्यूटेरियम में डैश होते हैं। बताइए अट्ठाईस का, अट्ठाईस का बी हो जाएगा, एक प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन होते हैं। हाइड्रोजन समस्थानिक ड्यूटेरियम में डैश होते क्या होते हैं? एक प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन होते हैं, ऑप्शन बी। उसके बाद देखिए उनतीस नंबर क्वेश्चन, उनतीस में देखिए कहा गया आइसोटोप या समस्थानिक क्या है, बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा। इसमें दो ए बी दिया गया, तीन और दिया गया, इसमें पढ़ लीजिए ए बी में उनतीस का, उनतीस का आंसर क्या हो जाएगा वो देख लीजिए। देखिए आप दो ऑप्शन दो का और है, जैसे देख सकते हैं। तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा। इसका आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा। एक तत्व के परमाणु जिनमें एक ही परमाणु क्रमांक लेकिन द्रव्यमान संख्या भिन्न, इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन तीस नंबर क्वेश्चन देखिए, तीस में कहा गया एक ही तत्व के समस्थानिकों में डैश होते हैं, क्या होते हैं बताइए। तीस का, तीस का क्या हो जाएगा, तीस का सी हो जाएगा, समान प्रोटॉन संख्या, समान प्रोटॉन संख्या। एक तत्व में समस्थानिक कितने होते हैं, समस्थानिकों में क्या होते हैं, समान प्रोटॉन संख्या होते हैं, ऑप्शन सी। इकतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, इकतीस में कहा गया समस्थानिक शब्द का क्या अभिप्राय है, बताइए इसका आंसर। इकतीस का, इकतीस का बताइए क्या हो जाएगा, इसका आंसर ए हो जाएगा, समान परमाणु क्रमांक किंतु भिन्न द्रव्यमान संख्या वाले तत्व। समान परमाणु क्रमांक होते हैं लेकिन द्रव्यमान भिन्न होते हैं समस्थानिक में। समस्थानिक में क्या होता है, द्रव्यमान संख्या क्या होता है, द्रव्यमान संख्या भिन्न होता है, परमाणु संख्या बराबर होता, समान होता है, लेकिन द्रव्यमान संख्या भिन्न होता है समस्थानिक में। उसके बाद देखिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन, बत्तीस में कहा गया क्लोरीन गैस, क्लोरीन के दो समस्थानिकों का मिश्रण है जिनका अनुपात तीन अनुपात ए होता है, ये दोनों समस्थानिक निम्न में से कौन से हैं बताइए। बत्तीस का आंसर, बत्तीस का क्या हो जाएगा, बत्तीस का ए हो जाएगा, पैंतीस सी एल और सैंतीस सी एल इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन तैंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, तैंतीस, तैंतीस में कहा गया जब आप एक परमाणु के न्यूट्रॉन की संख्या को बदल देते हैं तो इसका द्रव्यमान, इसका डैश बदल जाता है, क्या बदल जाता है ये बताएं। जब आप एक न्यूट्रॉन संख्या को बदल देते हैं तो क्या बदल जाता है, तैंतीस का, तैंतीस का ए समस्थानिक, क्या समस्थानिक, ऑप्शन ए इसका आंसर। उसके बाद देखिए चौंतीस नंबर क्वेश्चन, चौंतीस, चौंतीस में कहा गया एक तत्व के समस्थानिकों के अणु के द्रव्यमान में अंतर का कारण क्या है, बताइए। चौंतीस का, चौंतीस का क्या हो जाएगा, चौंतीस का, चौंतीस का ए हो जाएगा, चौंतीस का बी हो जाएगा, चौंतीस का बी हो जाएगा। उनके नाभिक में न्यूट्रॉन अलग अलग संख्या, न्यूट्रॉन नाभिक में न्यूट्रॉन संख्या अलग अलग, तो इसका चौंतीस का क्या हो जाएगा, चौंतीस का बी इसका आंसर। उसके बाद देखिए पैंतीस नंबर क्वेश्चन, पैंतीस में कहा गया डैश की रासायनिक विशेषताएं एक समान होती है परमाणु, परंतु परमाणु द्रव्यमान भिन्न होते हैं। बताइए किसका? पैंतीस का आंसर क्या हो जाएगा? पैंतीस का बी समस्थानिक। समस्थानिक में क्या होता है? परमाणु संख्या परमाणु द्रव्यमान भिन्न होता है। अब क्या होता है? डैश रासायनिक विशेषता समान होती है, तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए छत्तीस नंबर क्वेश्चन, छत्तीस देखिए, छत्तीस में कहा गया निम्नलिखित में से कौन सा किसी तत्व के समस्थानिक गुण है? बताइए इसका छत्तीस आंसर क्या हो जाएगा? छत्तीस का बी हो जाएगा, छत्तीस का बी हो जाएगा इसका आंसर। दो तीन और चार सही है, तो इसमें दो भी सही है, तीन भी सही है, चार भी। तो कहा गया इनमें तत्व में समस्थानिक का गुण कौन है? तो समस्थानिक उनके परमाणु क्रमांक समान होते हैं, ये भिन्न भौतिक गुण प्रदर्शित करते हैं, ये समान रासायनिक गुण प्रदर्शित करते हैं। ऑप्शन इसका बी हो जाएगा, दो तीन चार सही है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन सैंतीस नंबर क्वेश्चन, सैंतीस में कहा गया यह अवधारणा कि एक तत्व की सभी परमाणु संख्या होते हैं जो डैश की खोज से गलत सिद्ध किया गया था। तो बताइए सैंतीस का, सैंतीस का क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका आंसर होगा, समस्थानिक। क्या हो जाएगा? समस्थानिक की खोज से गलत सिद्ध किया गया था, इसका आंसर होगा समस्थानिक, ऑप्शन बी। उसके बाद देखिए अड़तीस नंबर क्वेश्चन, अड़तीस नंबर, अड़तीस में कहा गया प्राकृतिक क्लोरीन के दो समस्थानिक प्रोटॉन सत्रह, एटॉमिक नंबर कितना है, द्रव्यमान कितना पैंतीस, पचास कितना पचहत्तर प्रतिशत। उसके बाद देखिए प्रोटॉन सत्रह और द्रव्यमान सैंतीस का पच्चीस प्रतिशत, क्लोरीन का औसत परमाणु संख्या क्या होगा? बताइए अड़तीस का आंसर क्या हो जाएगा? अड़तीस का, अड़तीस का क्या हो जाएगा? अड़तीस का आंसर बताइए, डी इसका आंसर हो जाएगा पैंतीस दशमलव पाँच इसका आंसर हो जाएगा, पैंतीस दशमलव पाँच इसका आंसर हो जाएगा। वो देखिए कैसे होगा, वो देखिए, जैसे देखिए क्लोरीन सी से परमाणु संख्या सत्रह है और परमाणु द्रव्यमान संख्या या द्रव्यमान अलग अलग, तो कितना पैंतीस और सैंतीस, कितना है पैंतीस और सैंतीस। तो जब इसको निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, इसका जब निकालेंगे तो कितना होगा तीन अनुपात, इसका जो है पैंतीस और सैंतीस का यह तीन अनुपात एक अनुपात में जाता है। तो औसत द्रव्यमान जब निकालिएगा तो औसत कितना होगा पैंतीस दशमलव पाँच यू आ जाएगा, पैंतीस दशमलव पाँच। तो औसत जब निकालिएगा दोनों को ऐड करके दो संख्या दोनों भाग दो से भाग दीजिएगा, आपको आंसर निकल कर चलेगा पैंतीस दशमलव पाँच यू. उसके बाद देखिए उनचालीस नंबर क्वेश्चन, उनचालीस में कहा गया क्या, उनचालीस देखिए, प्रो प्रोटेनियम में कितने न्यूट्रॉन मौजूद होते हैं? बताइए, प्रोटेनियम में कितने न्यूट्रॉन मौजूद होते हैं? उनचालीस का आंसर बताइए क्या हो जाएगा? उनचालीस का डी हो जाएगा, शून्य। क्या हो जाएगा? शून्य। न्यूट्रॉन संख्या जब भी आपको निकाले प्रोटोन प्रोटेनियम में न्यूट्रॉन संख्या क्या? शून्य होता है, ऑप्शन डी इसका आंसर। उसके बाद देखिए चालीस नंबर क्वेश्चन, चालीस में कहा गया हाइड्रोजन परमाणु के तीन समस्थानिक प्रोटेनियम, ड्यूटेरियम और टाइटेनियम हैं। समस्थानिक टाइटेनियम का परमाणु क्रमांक और द्रव्यमान संख्या क्रमशः डैश है। बताइए इसका क्या प्रो, इसमें जो परमाणु संख्या और द्रव्यमान संख्या कितना होता है ये बताइए। चालीस का, चालीस का सी हो जाएगा एक और तीन, कितना होगा? एक और तीन हो जाएगा इसका आंसर। तो जब भी कहा क्या पूछा गया हमको, पूछा परमाणु संख्या और द्रव्यमान संख्या, तो पूछा गया निकल कर हमको चलाएगा, कैसे आएगा वो आप देख सकते हैं। जैसे देखिए प्रोटेनियम या हाइड्रोजन, यह हाइड्रोजन हाइड्रोजन समान समस्थानिक प्रोटॉन एक है और द्रव्यमान एक है, तो प्रोटेनियम विशेष प्रतीक चिन्ह है। टाइटेनियम में हाइड्रोजन का समस्थानिक रेडियो एक्टिव है, तो इसे क्या प्रोटॉन एक है और हाइड्रोजन का द्रव्यमान कितना है? तीन है, प्रदर्शित करता है। अब देखिए आगे क्वेश्चन, तो इस प्रकार से इसका क्या हो जाएगा? टाइटेनियम का परमाणु क्रमांक द्रव्यमान कितना? एक और तीन हो जाएगा टाइटेनियम का। तो टाइटेनियम कितना हो जाएगा? परमाणु क्रमांक एक हो जाएगा, द्रव्यमान संख्या तीन हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन, इकतालीस नंबर क्वेश्चन, इकतालीस में कहा गया समस्थानिक ऐसे परमाणु होते हैं जिनका डैश होता है। बताइए इकतालीस का, इकतालीस का बी हो जाएगा। परमाणु क्रमांक समान होता है परंतु द्रव्यमान संख्या भिन्न होता है। समझ गए क्वेश्चन? क्या परमाणु जब भी अगर समस्थानिक रहेगा परमाणु संख्या क्या समान होता है, द्रव्यमान संख्या भिन्न होता है, ऑप्शन बी। उसके बाद देखिए बयालीस नंबर क्वेश्चन, समभारिक पर आधारित प्रश्न देखिए, समभारिक पर तत्व जिनकी द्रव्यमान संख्या एक समान है परंतु भिन्न दर परमाणु संख्या क्या कहलाता है? बताइए बयालीस का, बयालीस का बताइए आंसर क्या हो जाएगा? बयालीस का बी हो जाएगा, आइसोबार। क्या हो जाएगा? आइसोबार इसका आंसर। जब भी द्रव्यमान संख्या समान होगा अब भिन्न क्या होगा? परमाणु संख्या भिन्न होगा, क्या आइसोबार कहलाएगा। उसके बाद देखा क्वेश्चन तैतालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, तैतालीस में कहा गया समभारिक में डैश की संख्या समान होती है। बताइए इसका तैतालीस का आंसर क्या हो जाएगा? तैतालीस का, तैतालीस का बी नाभिक। समभारिक में डैश की संख्या समान होती है, नाभिक की संख्या समान होती है, ऑप्शन बी। उसके बाद देखिए चौवालीस नंबर क्वेश्चन, चौवालीस में कहा गया समान द्रव्यमान संख्या लेकिन भिन्न परमाणु क्रमांक वाले परमाणु को डैश के रूप में जाना जाता है। बताइए चौवालीस का, चौवालीस का डी आइसोबार, क्या हो जाएगा? आइसोबार, क्योंकि द्रव्यमान संख्या समान है, द्रव्यमान संख्या परमाणु संख्या क्या है? परमाणु संख्या डैश के रूप में जाना जाता है, क्या आइसो रूप, आइसोबार के रूप में जाना जाता है। उसके बाद देखिए पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, पैंतालीस में कहा गया समान द्रव्यमान संख्या वाले न्यू, न्यूक्लाइड डैश कहलाते हैं। बताइए इसका आंसर पैंतालीस का, पैंतालीस का क्या डी हो जाएगा, आइसोबार, क्या हो जाएगा? आइसोबार, इसका ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए छियालीस नंबर क्वेश्चन, सम इलेक्ट्रॉनिक्स, इसका आंसर इस पर आधारित प्रश्न देखिए छियालीस का, डैश इलेक्ट्रॉन की संख्या, संख्या वाले परमाणु अणु आयन क्या होते हैं? बताइए छियालीस का, छियालीस का क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, आइसो इलेक्ट्रॉनिक, आइसो इलेक्ट्रॉनिक, इसका आंसर ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, सैंतालीस देखिए, सैंतालीस, सैंतालीस नहीं है इसमें, अब एक से शुरू हो गया, एक से शुरू हो गया सैंतालीस के बाद, सैंतालीस के बाद एक से क्वेश्चन शुरू हो गया, गैसीय पर आधारित प्रश्न, जैसे देख सकते हैं चार नंबर गैसीय पर आधारित प्रश्न है, गैसीय का नियम, क्योंकि छियालीस तक क्वेश्चन सब इलेक्ट्रॉनिक्स का दिया, उसके बाद आ गया गैसीय नियम। तो जैसे कि देख सकते हैं, जैसे देखिए जिस तापमान पर किसी गैस का आयतन शून्य हो जाता है तो उसे क्या कहते हैं? बताइए एक का आंसर क्या हो जाएगा? एक का बताइए क्या हो जाएगा? एक का बी हो जाएगा, परम शून्य तापमान कहलाएगा, परम शून्य तापमान कहलाएगा, ऑप्शन बी इसका आंसर। उसके बाद देखिए दो नंबर क्वेश्चन, दो नंबर क्वेश्चन देखिए, दो नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कहा गया, दो में कहा गया बॉयल के नियम डैश के अनुसार, किसके अनुसार है बॉयल का नियम ये बताइए। दो का, दो का क्या हो जाएगा ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। यह ये नियत ताप पर दिए गए किसी गैस का द्रव्यमान दाब तथा आयतन के गुणनफल स्थिर रहता, अर्थात पीवी बराबर स्थिरांक, इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे तीन नंबर क्वेश्चन, तीन नंबर क्वेश्चन देखिए, तीन में देखिए कहा गया इनमें से कौन सा नियम यह बताता है कि यह गैस का आयतन गैस के दाब के व्युत्क्रमानुपाती होती है। बताइए तीन का आंसर, तीन का क्या हो जाएगा? तीन का, तीन का ए हो जाएगा, बॉयल का नियम। क्या हो जाएगा? बॉयल का नियम, इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। उसके बाद देखिए चार नंबर क्वेश्चन, चार नंबर क्वेश्चन देखिए, चार में कहा गया सत्ताईस डिग्री सेल्सियस तापमान पर स्थित किसी आदर्श गैस को एक नियत दाब पर तब तक गर्म किया जाता, जाता है जब तक कि गैस का आयतन दोगुना न हो जाए। गैस का अंतिम तापमान क्या होगा? बताइए। चार का आंसर, चार का क्या हो जाएगा? चार का क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा, चार का बी हो जाएगा। तीन सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस इसका आंसर हो जाएगा। तो कैसे होगा वो आप देख सकते हैं। जैसे देखिए कितना हमको दिया गया सत्ताईस, तो जैसे कि देख सकते हैं क्वेश्चन में टी वन बराबर सत्ताईस डिग्री सेल्सियस दिया गया, ऐसे दो सौ तिहत्तर, दो सौ तिहत्तर प्लस सत्ताईस जोड़ दे तीन सौ के आ गया। उसके बाद टी वन बराबर कितना तीन सौ के प्लस टी टू बराबर नहीं हमको पता है, उसका वी वन बराबर भी तथा वी टू बराबर टू भी। उसके बाद क्योंकि टू भी कैसे हो गया वो देखिए, क्योंकि कहा गया क्वेश्चन में एक गैस नियत के जब गैस को आयतन दोगुना कर न हो जाए तो दोगुना का इसलिए भी, वी वन भी आ वी टू टू भी। तो अब देखिए क्या है नियत दाब बराबर, तो क्या वी वन बटा टी वन, वी टू बटा टी टू। तो अब जब, जब टी टू हम निकालेंगे तो वी टू बटा वी वन और टी वन से गुना हो जाएगा। जब इसको सॉल्व करिएगा तो आपको देखिए निकल कर वी टू कितना है टू भी, और वी वन कितना भी, और टी वन कितना है तीन सौ। तो जो सॉल्व करिएगा आपको छः सौ के आ जाएगा, छः सौ के आ जाएगा। उसके बाद देखिए छः सौ के आ गया, टी टू बराबर कितना है छः, छः सौ, और उसके बाद दो सौ तिहत्तर घटा दीजिएगा आपको निकल कर तीन सौ सत्ताईस आ जाएगा, केल्विन इसका आंसर आ जाएगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन पाँच नंबर क्वेश्चन देखिए, पाँच में कहा गया अभिलक्षण गैस समीकरण पी वी बराबर एन आर टी गैस किस गैस के लिए सही प्रकार से लागू होता है? बताइए पाँच का आंसर। पाँच का क्या हो जाएगा? पाँच का सी हो जाएगा, आदर्श गैस। क्या हो जाएगा? आदर्श गैस, ऑप्शन सी। उसके बाद देखिए छः नंबर क्वेश्चन, छः नंबर में कहा गया चौबीस सेल्सियस तापमान पर स्थिर एक आदर्श गैस को स्थिर दाब पर तब तक गर्म किया जाता है जब तक कि इस गैस का आयतन दोगुना ना हो जाए। तो उसी प्रकार बना बता चुके हैं आपको क्वेश्चन में। तो जैसे देखिए जैसे देखिए टी वन बराबर सत्ताईस और प्लस दो सौ तिहत्तर तो तीन सौ क्या आ गया, टी टू बराबर नहीं पता है, वी वन बराबर एक वी माने और वी टू टू वी, तो वी वन बटा टी टू वन और वी टू बटा टी टू, तो टी टू हमको निकालना है क्योंकि V T two T one पता है, तो क्या होगा वी टू बटा वी वन, जब टी टू निकालिएगा तो किससे द्वारा गुना होगा, गुना हो जाएगा तो हमको टी टू टी वन हो जाएगा वी टू द्वारा गुना, और ये गुना भाग में चला आएगा, तो जब गुना में हो गया तो क्या वी टू मान कितना टू वी और टी टू वन टी वन कितना सौ तीन सौ और वी वन कितना भी, और जब इसको सॉल्व करिएगा, जब इसको सॉल्व करिएगा तो टी टू हमको निकाल कितना छः सौ क्या आ गया, टी टू कितना छः सौ आ गया, तो टी टू जब निकाल तो छः सौ में तो दो सौ तिहत्तर घटाएंगे तीन सौ सत्ताईस आ जाएगा, तीन सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन, आगे कितना हो जाएगा सात नंबर क्वेश्चन, सात में देखिए कहा गया निम्न में से कौन सा नियम गैस से संबंधित नहीं है, बताइए सात का गैस से संबंधित नहीं है, ऑप्शन बी जो है जूल का नियम गैस से संबंधित नहीं है। उसके बाद देखिए आठ नंबर क्वेश्चन, आठ में कहा गया निम्न में से कौन विसरित नहीं होगा, बताइए आठ का आंसर, आठ का क्या डी हो जाएगा, मेथी पाउडर, क्या जाएगा मेथी पाउडर जो है निम्न में विसरित नहीं है और सब है लेकिन ये मेथी पाउडर नहीं है विसरित। उसके बाद देखिए नौ नंबर क्वेश्चन, देखिए नौ नंबर क्वेश्चन, नौ में देखिए कहा गया विसरण के बारे में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है, बताइए नौ का आंसर कौन सा सही नहीं है, ऑप्शन इसका ए जो है सही नहीं है, गैस के विसरण की दर उनके आयतन पर निर्भर करती है, ये इसका क्या है, इसका सही नहीं है ऑप्शन ए। उसके बाद देखिए दस नंबर क्वेश्चन, दस नंबर क्वेश्चन देखिए, दस में कहा गया गैस का कौन सा गुण इन्हें सुभाम बनाता है, बताइए इसका आंसर दस का, दस का क्या, दस का बी हो जाएगा संपीड़ितता, संपीड़ितता इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन, ग्यारह में देखिए कहा गया डाल्टन का आंशिक दाब का नियम निम्नलिखित में से किस समीकरण पर लागू होता है, बताइए ग्यारह का, ग्यारह का क्या हो जाएगा, ग्यारह का ए हो जाएगा, ग्यारह का A C O plus H two, C O plus H two इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। उसके बाद देखिए बारह नंबर क्वेश्चन, बारह नंबर क्वेश्चन देखिए, बारह में कहा गया गैस की मात्रा व्युत्पन्न व्युत्क्रमानुपाती होती है। बताइए बारह का, बारह का क्या, बारह का ए हो जाएगा दाब के, क्या होता है दाब के, ऑप्शन ए इसका आंसर। उसके बाद देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन, तेरह में कहा गया एक आइडियल गैस का चार ग्राम चौवन दशमलव छः के एवं दो एटोम एटमॉस्फेरिक दबाव पर पाँच दशमलव छः मीटर क्यूब का परिणाम वॉल्यूम प्राप्त करता है, उसका आणविक भार क्या होगा? बताइए इसका आंसर तेरह का, तेरह का क्या हो जाएगा? तो आप देख सकते हैं किस प्रकार से क्वेश्चन इसका न्यूमेरिकल है। जैसे देखिए पहले बता दीजिए इसका बनाकर क्या आंसर हो जाएगा। तेरह का, तेरह का क्या हो जाएगा, तेरह का बी हो जाएगा, सोलह इसका आंसर हो जाएगा। जैसे देखिए अब, जैसे देखिए आइडियल आदर्श गैस का समीकरण पी वी बराबर एन आर टी, तो एन हमको निकालेंगे तो पी वी बटा आर टी, पी कितना, पी कितना है दो, पी कितना है दो है, क्योंकि दो एटमॉस्फेयर दबाव है तो दो हो गया, और उसमें कितना एटमॉस्फेयर दबाव है पाँच दशमलव छः एम क्यू, तो पाँच दशमलव छः से गुना किए। उसके बाद बटा आर कितना है, आर कितना है वो देखिए, आर कितना है तो कहा गया आर दो, देखिए कहा गया एक आइडियल गैस का चार ग्राम, चार ग्राम चौवन दशमलव छः, चौवन दशमलव छः, तो देखिए करना क्या है, इसका एटमॉस्फेयर इसका कितना हो जाएगा, इसका हो जाएगा जीरो दशमलव, आर का मान जो हो जाएगा जीरो दशमलव बिरासी हो जाएगा, जीरो दशमलव बिरासी, और गुणे और टी का मान हमको दिया गया कितना दिया गया चौवन दशमलव छः, चौवन दशमलव छः। अब जब सॉल्व करिएगा, जब इसको सॉल्व करिएगा तो देखिए क्या होगा, W by M, W by M, तो इसको सॉल्व जब करिएगा तो आपको आंसर निकल कर आपको चलाएगा कितना, वो देखिए सोलह आपको आंसर निकल कर चलाएगा, क्योंकि पंद्रह दशमलव नौ आया, इसका मतलब आप मान सकते हैं सोलह मान सकते हैं, इसका आंसर कितना सोलह हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा क्वेश्चन सत्रह, चौदह नंबर क्वेश्चन देखिए, चौदह में कहा गया किस नियम के अनुसार स्थिर तापमान पर गैस का आयतन दाब के व्युत्क्रमानुपाती होती है। बताइए इसका चौदह का आंसर क्या हो जाएगा, चौदह का, चौदह का क्या हो जाएगा, चौदह का ए हो जाएगा, बॉयल के नियम अनुसार, बॉयल का नियम अनुसार ऑप्शन ए इसका आंसर। उसके बाद देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन, पंद्रह अब देखिए पंद्रह क्वेश्चन नहीं है, सिर्फ अब एक से शुरू हो गया, रेडियो एक्टिवता एवं नाभिकीय ऊर्जा पर, क्योंकि पंद्रह तक क्वेश्चन, चौदह तक क्वेश्चन था, इसे पंद्रह नहीं अब हो गया एक से शुरू हो गया, रेडियो एक्टिव एवं नाभिकीय ऊर्जा पर आधारित प्रश्न। तो जैसे कि देख सकते हैं, देखिए आगे क्वेश्चन कहा गया निम्नलिखित में से कौन सा एक रेडियो एक्टिव तत्व नहीं है, बताइए एक का आंसर। एक का क्या हो जाएगा बताइए, एक का बी हो जाएगा, टाइटेनियम जो होगा ये जो है रेडियो एक्टिव तत्व नहीं है, ऑप्शन बी इसका आंसर। उसके बाद देखिए दो नंबर क्वेश्चन देखिए, दो में कहा गया मैरी क्यूरी ने किसकी खोज के लिए नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया, बताइए दो का आंसर। दो का सी हो जाएगा रेडियम, क्या हो जाएगा रेडियम इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन तीन नंबर क्वेश्चन देखिए, तीन में कहा गया रेडियो सक्रियता का आविष्कार किसने किया था, बताइए तीन का आंसर। तीन का क्या सी हो जाएगा हेनरी बेकुलर, हेनरी बेकुलर। उसके बाद देखिए चार नंबर क्वेश्चन, चार नंबर क्वेश्चन देखिए, चार में कहा गया हेनरी बेकुलर इनमें से किसकी खोज से संबंध है, बताइए। चार का बताइए आंसर क्या, ऑप्शन बी हो जाएगा रेडियो धार्मिकता से, ऑप्शन बी इसका आंसर। उसके बाद देखिए पांच नंबर क्वेश्चन, पांच नंबर क्वेश्चन देखिए, पिंच ब्लेड किससे संबंधित है, बताइए पांच का, पांच का क्या बी से, यूरेनियम से, किससे यूरेनियम, ऑप्शन बी इसका आंसर। उसके बाद देखिए छह नंबर क्वेश्चन, छह नंबर क्वेश्चन देखिए, छह नंबर क्वेश्चन देखिए, छह में कहा गया रेडियो रेडियम किस खनिज से प्राप्त किया जाता है, बताइए छह का, छह का क्या हो जाएगा डी हो जाएगा, पिंच ब्लेड से, किससे pinch blade, option B D इसका आंसर, ऑप्शन डी इसका आंसर। उसके बाद सात नंबर क्वेश्चन देखिए, सात नंबर क्वेश्चन देखिए, सात में कहा गया परमाणु बलों के सिद्धांत की खोज किसने की, बताइए सात का, सात का क्या ए हो, सात का ए हो जाएगा हिदेकी यू, युकावा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, परमाणु बलों के सिद्धांत की खोज किसने की, हिदेकी युकावा ने, इसका आंसर और सात का, सात का ए हो जाएगा। उसके बाद देखिए आठ का देखिए, आठ का, आठ में कहा गया एक रेडियोधर्मी धातु जो केंद्रित ऊर्जा का एक प्रचुर स्रोत है और सत्रह सौ नवासी में खोज की गई थी, इसकी परमाणु संख्या बिरानवे है, वह डैश है, बताइए, बताइए आठ का आंसर क्या हो जाएगा, आठ का डी हो जाएगा यूरेनियम, यूरेनियम का परमाणु संख्या कितना बिरानवे होता है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नौ नंबर क्वेश्चन देखिए, नौ नंबर क्वेश्चन देखिए, नौ में कहा गया परमाणु के भीतर न्यूट्रॉन द्वारा प्रोटॉन में आरोपित बल क्या कहलाता है, बताइए नौ का आंसर, नौ का ए हो जाएगा नाभिकीय बल, क्या हो जाएगा नाभिकीय बल, ऑप्शन ए इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए दस नंबर क्वेश्चन, दस नंबर क्वेश्चन देखिए, दस नंबर, दस में कहा गया परमाणुओं से प्राप्त ऊर्जा को डैश कहते हैं, बताइए क्या कहते हैं। दस का, दस का ए नाभिकीय ऊर्जा कहते हैं, क्या कहते हैं? नाभिकीय ऊर्जा, ऑप्शन ए इसका आंसर। उसके बाद ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिए, ग्यारह में कहा गया निम्नलिखित में से किसका प्रयोग नाभिकीय रिएक्टर में विखंडनीय ईंधन के रूप में किया जाता है, बताइए ग्यारह का आंसर क्या हो जाएगा। ग्यारह का, ग्यारह का बी हो जाएगा, यू दो सौ पैंतीस, यू दो सौ पैंतीस इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए बारह नंबर क्वेश्चन, बारह नंबर क्वेश्चन देखिए, बारह में इनमें से किसका उपयोग कैंसर के उपचार में किया जाता है, बताइए बारह का आंसर, बारह का ए हो जाएगा कोबाल्ट के समस्थानिक का, ऑप्शन ए इसका आंसर। उसके बाद देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन, तेरह नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कहा गया, तेरह में कहा गया मेटास्टेटिक अस्थिक कैंसर का उपचार के लिए किस रेडियो आइसोटोप का उपयोग किया जाता है, बताइए तेरह का आंसर, तेरह का बी हो जाएगा अस्टोटे, अस्टोटियम नवासी, इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा तेरह का। उसके बाद देखिए चौदह नंबर क्वेश्चन, चौदह नंबर क्वेश्चन देखिए, चौदह में कहा गया परमाणु हथियार में उपयोग किए जाने वाले सबसे समान समस्थानिक कौन है, बताइए चौदह का, चौदह का ए हो जाएगा यूरेनियम और प्लूटोनियम, इसका आंसर हो जाएगा। परमाणु हथियार में सबसे समान समस्थानिक कौन है, यूरेनियम और प्लूटोनियम, इसका ऑप्शन ए इसका आंसर। उसके बाद देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन, पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्योंकि चौदह तक दिया गया इसमें। उसके बाद आ जाता है संयोजक समस्थानिक बंधन, संयोजक संबंध, संयोजक रासायनिक बंधन इसका आ जाता है एक नंबर शुरू। जैसे देखिए क्वेश्चन, निम्न में से आयनिक आयो यौगिक का गुण कौन सा है, बताइए एक का आंसर क्या हो जाएगा, एक का, एक का क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, इनका गलनांक और क्वथनांक उच्च होता है। उसके बाद इसका सी आंसर होगा। उसके बाद देखिए दो नंबर क्वेश्चन, देखिए क्वेश्चन कहा गया निम्नलिखित में से कौन सा एक आयनिक यौगिक का गुण नहीं है, बताइए दो का आंसर क्या हो जाएगा, दो का, दो का बी हो जाएगा, दो का बी, कम गलनांक और क्वथनांक, इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए तीन नंबर क्वेश्चन, तीन नंबर क्वेश्चन देखिए, तीन में कहा गया ग्रेफाइट परमाणु में संयोजित इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है? बताइए तीन का आंसर क्या हो जाएगा? तीन का क्या हो जाएगा? तीन का ए हो जाएगा, चार इसका हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका आंसर। उसके बाद देखिए आए क्वेश्चन, चार नंबर क्वेश्चन देखिए, चार में कहा गया बड़े परमाणु वाले तत्वों से बने बंध डैश होते हैं। बताइए चार का आंसर क्या हो जाएगा? चार का क्या ए हो जाएगा, बहुत कमजोर, क्या ऑप्शन ए इसका, ए इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए पांच नंबर क्वेश्चन, पांच में कहा गया आयनिक यौगिक में आयन का एक दूसरे को आकर्षित करते हैं और मजबूत डैश द्वारा जुड़े होते हैं। बताइए पांच का आंसर क्या हो जाएगा? पांच का, पांच का ए हो जाएगा, विद्युत अस्त, विद्युत स्थैतिक बल इसका आंसर ऑप्शन ए इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन छह नंबर क्वेश्चन देखिए, देखिए छह में कहा गया बेंजीन में लैम्डा और पाई, पाई, देखिए क्वेश्चन देखो, देखिए क्या कहा गया, देखिए क्वेश्चन देखिए फिर से क्वेश्चन पढ़िए क्योंकि मिस्टेक हो गया क्वेश्चन पढ़ने में। जैसे देखिए छह नंबर में बेंजीन में सिग्मा और पाई आबंध की, आबंध की संख्या कितनी है? बताइए छह का आंसर क्या हो जाएगा? छह का क्या हो जाएगा? छह का ए हो जाएगा, बारह और तीन, कितना हो जाएगा? बारह और तीन, क्योंकि सिग्मा हो जाएगा बारह और पाई हो जाएगा तीन, इसका ऑप्शन ए इसका आंसर होगा छह का, छह का क्या हो जाएगा? छह का ए हो जाएगा। उसके बाद देखिए सात नंबर क्वेश्चन, सात नंबर देखिए एन एच थ्री में नाइट्रोजन की संयोजकता कितनी है? बताइए इसका आंसर सात का, सात का क्या हो जाएगा? सात का डी हो जाएगा, कितना? तीन, कितना संख्या है? तीन है। एन एच थ्री में नाइट्रोजन संयोजकता कितना? तीन है, ऑप्शन डी इसका आंसर। उसके बाद देखिए आठ नंबर क्वेश्चन, आठ में कहा गया वह तत्व जिसके अणु में तीन संयुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं का एक उदाहरण दें। बताइए इसका आंसर आठ का क्या हो जाएगा? आठ का, आठ का डी हो जाएगा, एल्युमिनियम, क्या हो जाएगा? एल्युमिनियम, ऑप्शन डी इसका आंसर। उसके बाद देखिए नौ नंबर क्वेश्चन, नौ में कहा गया निम्न निम्न में से त्रिसंयोजक तत्व कौन सा है, बताइए। नौ का, नौ का डी हो जाएगा। ये सभी, ये सभी क्या है, त्रिसंयोजक तत्व है ये सभी, जो option A boron, indium, aluminium. उसके बाद देखिए दस नंबर क्वेश्चन, दस में कहा गया फास्फोरस के एक अणु एक परमाणु में कितने संयोजक इलेक्ट्रॉन होते हैं, बताइए। दस का, दस का क्या हो जाएगा, दस का डी हो जाएगा पांच, कितना, ऑप्शन डी इसका आंसर। उसके बाद देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन, ग्यारह में कहा गया एन एच फोर का होल ट्वाइस एस ओ फोर के एक अणु में कितने परमाणु होते हैं, बताइए। ग्यारह का, ग्यारह का बताइए क्या हो जाएगा, ग्यारह का, ग्यारह का बी हो जाएगा पंद्रह, क्या हो जाएगा पंद्रह, इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। देखिए कैसे वो देखिए, एन एच फोर का होल ट्वाइस एस ओ फोर में नाइट्रोजन एन के परमाणु दो, हाइड्रोजन आठ, सल्फर एक, ऑक्सीजन चार, तो जब एन एच फोर का होल ट्वाइस एस ओ फोर में कुल परमाणु संख्या कितना पंद्रह, कितना हो जाएगा पंद्रह, क्योंकि एन कितना है दो है, एच कितना है आठ है, उसके बाद सल्फर कितना एक है, जब इसको सॉल्व करिएगा तो वो पंद्रह इसका आंसर निकल कर चल आएगा। उसके बाद देखिए बारह नंबर क्वेश्चन, बारह में कहा गया यदि एल्युमिनियम की संयोजकता तीन और ऑक्सीजन की दो है तो एल्युमिनियम ऑक्साइड का रासायनिक सूत्र क्या है, बताइए। बारह का आंसर, बारह का डी हो जाएगा, A L two O three इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी। उसके बाद देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन, तेरह का A L two O three में एल्युमिनियम की संयोजकता क्या है, बताइए। तेरह का, तेरह का ए हो जाएगा तीन, इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन चौदह नंबर क्वेश्चन देखिए, चौदह में कहा गया एक तत्व एक formula A three O four के साथ ऑक्साइड बनाता है तो तत्व की एक संयोजकता क्या है, बताइए। एक की संयोजकता क्या है चौदह का, चौदह का बताइए, एक कितना है, ऑप्शन ए चार इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका चार हो जाएगा। उसके बाद देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन, पंद्रह में कहा गया कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन की संयोजकता कितनी होती है, बताइए। पंद्रह का आंसर, पंद्रह का बी हो जाएगा चार, क्या हो जाएगा चार इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन, सोलह में देखिए कहा गया पाई धनावेशी तत्वों की संयोजकता कितनी होती है, बताइए। सोलह का, सोलह का क्या डी हो जाएगा, एक दो तीन। धनावेश तत्व की संयोजकता कितना होता है, एक दो तीन, ऑप्शन डी इसका आंसर। उसके बाद देखिए सत्रह नंबर क्वेश्चन, सत्रह नंबर क्वेश्चन देखिए कहा गया किसी तत्व की संयोजकता संयोजक शक्ति क्षमता क्या कहलाती है, बताइए। सत्रह का, सत्रह का डी कहलाती है, डी इसका संयोजकता संयोजकता कहलाती है। तो कहा किसी तत्व की संयोजक शक्ति क्षमता क्या कहलाती है, संयोजकता कहलाती है, संयोज संयोजकता कहलाती है, ऑप्शन डी इसका आंसर। उसके बाद देखिए अठारह नंबर क्वेश्चन, अठारह देखिए कहा गया क्योंकि कार्बन चतुर्थ संयोजक होने के कारण उसके सहसंयोजक बंध बनाने के कारण कार्बन डैश दर्शाता है, बताइए इसका आंसर अठारह क्या हो जाएगा, अठारह का डी हो जाएगा, श्रृंखला बंध, श्रृंखला बंधन इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका आंसर। उसके बाद देखिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन, उन्नीस में कहा गया निम्न में से कौन सा विकल्प सहसंयोजक यौगिक का गुण नहीं है, बताइए उन्नीस का, उन्नीस का बताइए आंसर क्या हो जाएगा, उन्नीस का बी हो जाएगा, उच्च गलनांक और क्वथनांक हो जाएगा इसका आंसर। उसके बाद देखिए बीस नंबर क्वेश्चन, बीस नंबर देखिए, बीस में कहा गया सहसंयोजक यौगिक डैश है, बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर। बीस का, बीस का बी हो जाएगा, इनमें सभी जो है सहसंयोजक यौगिक है, तो कौन कौन है, ऑप्शन ए है, सी है, डी है, ये क्या है, सहसंयोजक यौगिक है। उसके बाद देखिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन, इक्कीस नंबर देखिए, इक्कीस में कहा गया सहसंयोजक बंध दो परमाणुओं के बीच डैश द्वारा बनते हैं, बताइए इक्कीस का, इक्कीस का क्या, इक्कीस का डी हो जाएगा, इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी से, किससे, इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी से, ऑप्शन डी इसका आंसर। उसके बाद देखिए बाईस नंबर क्वेश्चन, बाईस में कहा गया सहसंयोजक आबंध के दो परमाणुओं के बीच आबंधों की अधिकतम संख्या डैश हो सकती है, बताइए क्या हो सकती है। बाईस का, बाईस का बी हो जाएगा, ऑप्शन तीन इसका, ऑप्शन बी थ्री इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए तेईस नंबर क्वेश्चन, तेईस नंबर क्वेश्चन देखिए, तेईस में क्या कहा गया, तेईस में कहा गया क्यूपस ऑक्साइड में कॉपर की संयोजकता क्या होती है, बताइए तेईस का, तेईस का क्या हो जाएगा, तेईस का ए हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका आंसर ए का एक होगा। उसके बाद देखिए चौबीस नंबर क्वेश्चन, चौबीस, चौबीस में कहा गया निम्नलिखित में से किस तत्व में तीन संयोजक इलेक्ट्रॉन होते हैं, बताइए चौबीस का। चौबीस का क्या ए हो जाएगा, चौबीस का ए एल एल्युमिनियम। उसके बाद देखिए आए क्वेश्चन पच्चीस नंबर क्वेश्चन, पच्चीस में कहा गया मैग्नीशियम की परमाणु संख्या बारह है तो इसकी संयोजकता क्या होगी, बताइए पच्चीस का। पच्चीस का ए हो जाएगा प्लस टू हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका आंसर प्लस टू इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि मैग्नीशियम में कहा गया मैं संयोजकता कितना होगा, प्लस टू होगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन छब्बीस नंबर क्वेश्चन देखिए, छब्बीस में कहा गया अमोनिया में नाइट्रोजन संयोजकता कितनी होगी, अमोनिया में नाइट्रोजन की बताइए छब्बीस का, छब्बीस का बी हो जाएगा, तीन इसका हो जाएगा, कितना होगा तीन, क्योंकि अमोनिया का एन एच थ्री होता है, नाइट्रोजन का संयोजकता कितना थ्री हो जाएगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन सत्ताईस नंबर क्वेश्चन देखिए, सत्ताईस में, सत्ताईस में कहा गया डैश एक संयोजक अणु नहीं है, बताइए सत्ताईस का, तो कौन इसमें नहीं होगा बताइए, इसका ऑप्शन ए इसका होगा आंसर, क्या होगा ये डैश, डैश एक संयोजक अणु नहीं है, और सब बी है, सी है, डी है, लेकिन कौन नहीं, ऑप्शन ए इसका नहीं है। उसके बाद देखिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन देखिए, ऑक्सीजन के सापेक्ष क्लोरीन की संयोजकता डैश है, बताइए क्या है, ऑक्सीजन के सापेक्ष क्लोरीन की संयोजकता कितना है बताइए अट्ठाईस का, अट्ठाईस का क्या, अट्ठाईस का डी हो जाएगा सात, क्या ऑप्शन डी सात इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए उनतीस नंबर क्वेश्चन, उनतीस में देखिए तत्व एक्स चतुर्थ संयोजक और तत्व वाई द्विसंयोजक है, इन दो, दो तत्वों द्वारा बना यौगिक डैश होगा, क्या होगा बताइए उन, उनतीस का, उनतीस का सी एक्स वाई टू होगा, एक्स वाई टू इसका ऑप्शन सी इसका आंसर। उसके बाद देखिए तीस नंबर क्वेश्चन, तीस में कहा गया क्या वो देखिए, तीस में कहा गया लिथियम नाइट्राइड का सूत्र क्या है बताइए तीस का, तीस का सी हो जाएगा एल आई थ्री एन, इसका आंसर सी हो जाएगा। उसके बाद इकतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, इकतीस में कहा गया गलत मिलान का चयन करें तत्व का अनुपात संयोजकता से, तो किस बताइए इसका क्या आंसर होगा, तत्व है आयोग संयोजकता, इसका गलत मिलान का चयन करें, गलत मिलान का चयन करें, बताइए इकतीस का, इकतीस का आंसर क्या हो जाएगा? इकतीस का डी, ऑक्सीजन का कितना एक होता है, तो गलत मिलान का चयन क्या, ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन, हीलियम का क्यों जीरो होता है, कार्बन का चार होता है, हाइड्रोजन का एक होता है, ऑक्सीजन का एक होता है नहीं, का गलत मिलान का चयन गलत कौन, डी गलत है। उसके बाद देखिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन, बत्तीस नंबर क्वेश्चन देखिए, बत्तीस में कहा गया डैश इलेक्ट्रॉन की संख्या एन टू में आबंध बनाने में बनाने में भाग लेता है। बताइए बत्तीस का, बत्तीस का सी छः, डैश इलेक्ट्रॉन की संख्या एन टू आबंध बनाने में भाग लेता है कितना, छः लेता है, ऑप्शन सी इसका आंसर। उसके बाद तैंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, तैंतीस में कहा गया प्रतिवर्तनीय संयोजकता डैश दर्शाती है। बताइए क्या दर्शाती है तैंतीस का, तैंतीस का, तैंतीस का बी संक्रमण तत्वों से, संक्रमण तत्वों से, ऑप्शन बी इसका आंसर। उसके बाद देखिए चौंतीस नंबर क्वेश्चन, चौंतीस देखिए, चौंतीस देखिए क्या कहा गया, सहसंयोजिक बाडेड अणुओं में निम्न गलनांक और क्वथनांक बिंदु होते हैं क्योंकि, बताइए इसका आंसर चौंतीस का, चौंतीस का सी हो जाएगा, इंटरमोलिकुलर बल कमजोर होते हैं, इंटरमोलिकुलर बल कमजोर होते हैं, ऑप्शन सी इसका आंसर। उसके बाद देखिए पैंतीस नंबर क्वेश्चन, पैंतीस में कहा गया बड़े परमाणु वाले तत्व से बने बंधन बंध डैश कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं बताइए पैंतीस का, पैंतीस का ये बहुत कमजोर कहलाते हैं, बहुत कमजोर कहलाते हैं। उसके बाद देखिए छत्तीस नंबर क्वेश्चन, छत्तीस देखिए, छत्तीस में क्या कहा गया, सहसंयोजक बंध दो परमाणु के बीच इलेक्ट्रॉन की साझेदारी परिणाम स्वरूप निर्मित होते हैं ताकि दोनों पूरी तरह से भरे हुए डैश को प्राप्त कर सके। बताइए छत्तीस का, छत्तीस का ए होगा बाह्यतम, क्या होगा बाह्यतम इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए सैंतीस नंबर क्वेश्चन, सैंतीस में कहा गया संयोजित इलेक्ट्रॉन डैश मौजूद होते हैं। बताइए सैंतीस का, सैंतीस का क्या, सैंतीस का बी हो जाएगा, परमाणु की सबसे बाहरी कक्ष में, परमाणु की सबसे बाहरी कक्ष में संयोजक इलेक्ट्रॉन डैश मौजूद होते हैं। संयोजक इलेक्ट्रॉन डैश में मौजूद होते हैं, किसमें होते हैं, परमाणु सबसे बाहरी कक्ष में, ऑप्शन बी इसका आंसर। उसके बाद देखिए अड़तीस नंबर क्वेश्चन, अड़तीस नंबर देखिए, अड़तीस में कहा गया निम्नलिखित में से कौन सा आयनिक यौगिक का एक गुणधर्म नहीं है, गुणधर्म है बताइए, गुणधर्म है ये बताइए। अड़तीस का, अड़तीस का ए हो जाएगा। इसका क्वथनांक एवं गलनांक उच्च होता है, ये सही है। तो कहा निम्नलिखित में से कौन सा आयनिक यौगिक का एक गुणधर्म है, तो कौन है? चार ऑप्शन में से ऑप्शन ए इसका सही है, इनका क्वथनांक और गलनांक उच्च होता है। उसके बाद सौ क्वेश्चन पूरा, सौ से ज़्यादा क्वेश्चन हो गया, अब कल फिर क्वेश्चन कराएंगे।